हेलो दोस्तों, इस वीडियो में कंपैरिजन करेंगे Realme 8 में और Mi Redmi Note 10 Pro Max में और देखते हैं बेस्ट फ़ोन कौन सा है। तो बात की जाए डिस्प्ले से तो Realme की है 6.4 इंच की, MI की है 6.67 इंच की और दोनों फ़ोन का रेजोल्यूशन है एक हज़ार अस्सी मल्टीपल चौबीस पिक्सल और दोनों ही फ़ोन में Super Amoled डिस्प्ले का यूज़ किया गया है और दोनों में ही आपको पंच डिस्प्ले मिल जाती है और एम आई में आपको 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश भी मिल जाता है और रियलमी में है सिक्सटी हर्ट्ज़ का। और बात की जाए प्रोसेसर की तो रियलमी का है मेटे का जी नाइन्टी फाइव का सी पी यू है टू पॉइंट ज़ीरो पाँच गीगा हर्ट्ज़ ओक्टे कोर का और इसमें ट्वेल्व नैनोमीटर्स का फिनफेट और एम आई का जो प्रोसेसर स्नैपड्रैगन का है सात सौ बत्तीस जी का सी पी यू है two point two giga hertz octa core का और इसमें एट नैनोमीटर्स का फिनफेट और इसका जी पी यू है छः सौ अठारह का और प्रोसेसर के मामले में एम आई बेस्ट है। बात की जाए बैक कैमरे की, दोनों का क्वाड में है। रियलमी का जो मेन कैमरा है वो है सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का, फिर एट का, फिर टू का, फिर टू का और एम आई का एक सौ आठ मेगापिक्सल प्लस एट प्लस पाँच प्लस टू मेगापिक्सल का। और बात की जाए फ्रंट कैमरे की, दोनों का सेम ही सोलह मेगापिक्सल का मिल जाता है। और बात की जाए बैटरी की, रियलमी में है पाँच हज़ार एम एच की और एम आई में है पाँच हज़ार बीस एम एच की और दोनों की बैटरी नॉनेबल है। बात की जाए चार्जर की, रियलमी में है तीस वाट का और एम आई में है तैंतीस वाट का और दोनों में आपको टाइप्स का सपोर्ट मिल जाता है और फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस लॉक भी आपको दोनों फ़ोन में मिल जाता है। दोनों ही फ़ोन में ट्रिपल सी मिलती है। दोनों की वारंटी है एक साल की और दोनों में कनेक्टिविटी है थ्री जी और फोर जी की। और दोनों फ़ोन में रैम भी सेम है, छः जी बी और आठ जी बी की मिल जाती है और दोनों फ़ोन की मेमोरी भी सेम है, चौंसठ जी बी अट्ठाईस जी बी की मिल जाती है। और दोनों ही फ़ोन में आपको एंड्रॉयड इलेवन मिलता है। और बात की जाए प्राइस की तो रियलमी का स्टार्टिंग है जो एक्सपेक्टिव प्राइस और पंद्रह हज़ार के आसपास होने वाला है और एम आई का स्टार्टिंग है अठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। तो फिर आपको दोनों फ़ोन में से कौन सा फ़ोन पसंद आया कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। अगर आपको दोनों में से कोई फ़ोन लेना है, अगर आपको कम प्राइस फ़ोन लेना है तो आप रियलमी के साथ जा सकते हो, नहीं तो आप एम आई के साथ जा सकते हो।